ये है पेरुनारी राना सिंगहम इनके दादा के दादा मिलिटरी स्कूल के टीचर थे जब मर्धू पांडी के हाथों में ये गाउं था उनकी वज़े से इनके खांदान का नाम योध्धा हो गया संस्कृती इनके जीवन शैली में देखती है लोगों को खाना खिलाना इनका सबसे बड़ा परोपकार था कम से कम रोज 50 लोगों को खाना खिलाते हैं बहुत बढ़े देखाले हैं लेकिन समय बदला और आज लोग इनकी इज़ट नहीं करते पता नहीं क्यों ये अपने लिए तीसरी बार लड़की देखने आये हैं नमस्ते जीजा जी बात सुनिए बहन ने उल्टी किये शायद गर्भ से है अरे उसे पित हो गया होगा पित नहीं हुआ जीजा जी डॉक्टर ने कहा है प्रेग्नेंट है माफ कीजिएगा दरसल पंडित ने मुझसे कहा था कि मेरी बीवी गर्भ होती नहीं होगी क्या हम इसे नौ मेहनी के लिए टाल सकते हैं क्या अगर बेटी हो गई तो मैं यहाँ जरूर आऊंगा वनावन मादेवी उनकी पहली बीवी है इससे इनकी चार बेटियां है बड़े दुख की बात है कि एक भी बेटा नहीं पंडि जी के हिसाब से मेरा पुत्रयोग नहीं है वरना मैं आपकी इच्छा पूरी कर देती मुझे भी ऐसा ही लग रहा है यह बताओ मैं अगर दूस अपनी चोटी बहन पंजावन मादेवी की शादी अपने पती से करवा दी थी वो भी बड़े धूमधाम के साथ लेकिन भगवान का इरादा कुछ और ही था और पेरु नहीं ने तीसरी शादी कर ली चोटी बेटी मंगम्मा अपने क्लासमेट के प्यार में पढ़ गई और प्रेगनेंट हो गई जब मा के डेलिवरी होने वाली थी तब बेटी साथ में महीने में पहुच गए पंजावन मादेवी के प्रसय का समय भी आ गया मुझे लगता है हमारे जमिंदार फिर से बाप बने है तीन बीवियों से लड़कियां हो चुकी है मतलब इस बार लड़का ही होगा फिर से लड़की हुई है न मुझे तो तरस आता है न ओरतों पर सुनिए मेरी बास सुनिए अगर यह गावाला हमें आपकी वसीयत नहीं देंगी तो चलेगा हमारी बेटी भी बच्चे को जनन दे सकती है न जी मेरे बास सुनिए जी आपको सिर्फ लड़का चाहिए न पिता जी है मेरे पास आओ यहां बैठो सुनो अगर मैं तुम्हें पसंद नहीं करता तो तुम्हारा नाम रानी क्यों रखता अब देखो न यह महालक्ष्मी रानी यह वैवह लक्ष्मी रानी यह संयुकता रानी जहां सी रानी और यह नई मैमान जो है यह है पदमावती रानी अपने नाम के जैसे तुम सब रानी हो और जहां भी तुम सब की शादियां होंगी वहां रानी बनकर ही रहोगी लेकिन जरा सोचो मेरे मरने के बाद तो कोई ऐसा राजा चाहिए ना जो तुम सब का ख्याल रखे कहानी में ट्विस्ट यह था कि उनकी बेटी मगमा ने एक बेटी को जनम दिया पिता जी खुश रो बेटी खुश रो पिता जी आपको हमेशा से बेटा चाहिए था ना आप इसे रखेजिए आपने बेटे की हैसियत से इसकी परवरिश कीजिएगा मैंने घरवाले से बात कुमार बेटी तुम्हारी बातों से मुझे बहुत खुश हुई इसे पपड़ो वैसे मैं अपने नाती को अपना बेटा कैसे बना सकता हूँ असली खुशी तो तम मिलती जब मेरा बेटा अपने खून का हो क्या हुआ कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम अपनी जिम्मेदारियों से भाग रही हो अब जरूरी बात ये थी कि सिवागामिनी सेलवम पूरी तरह से तुम्हारा है मगढ मा उसकी मा है ये सबी लोग केले के फत्ते के लिए आया है क्या अरे नहीं कहते थी कि ये कभी मा नहीं बनेगी हरे वा ये तो इश्वर का वर्दान है स्विकार करों से म अखिर में उनका पाँच्वा बच्चा उनकी पहली बेवी से पैदा हुआ और उनकी छोटी बहन ने अपना दूसरा बच्चा पैदा किया। अंशी है उतना ही डरा हुआ हुँ मैं। ऐसा क्यों ? अकेला बेटा और उसकी पांच बहने सोच रहाँ उसके उपर कितनी जिम्यदारिया होंगी। जब मेरे बेटे की सभी पांच बहने शादी करने के बाद अपना-पना घर बसा लेंगी। तो उनके बेटे, भाई, बेहन, रिष्टेदार सब के इकठा होने पर मेरा बेटा सब को कैसे सम्हाल पाएगा। इनका खादान जो दिलेरी और धिस्जत के लिए जाना जाता है, आज वो लोग किसमे भाग ले रहे हैं, जो एक पैल का रेस है। आजशन कोडियार्सू, जिन्दाबार। मैं इसे सुशकी दिखर मोस्त करूँगी। एचि अना जाके रहे तूशका फोटो ले रहा है। जीत कर गाहों का नाम उच्चा करना है, गुना सिंगम नहीं जीदना चाहिए है. अईसा नहीं होगा भाई। पेरुनाही रणासिंगम, कन्या राशी चित्रा नक्ष्यत्र, वनावन मादेवी, रिशब राशी रोहीनी नक्ष्यत्र, पंजवन मादेवी, कुम्ब राशी पुरा तड़ी नक्ष्यत्र, सेम्बियन मादेवी, करक राशी पुनर पुसम नक्ष्यत्र, थामराई मनाला सेड यार क्या मेरा भाई वहां पर नहीं आया है कि ऐसा है तो फिर मेरा आना तो बनता ही है न। यह है सबसे चोटी बहन की बेटी का पती मतलब पिता अरे बस चालू करने को बोलो ना हम लोगों को देरी हो रही है वैभव लक्ष्मी अभी तक गाए नहीं एक टिपर को मिनी बस में नजर नहीं आना चाहिए ना अरे तू चली जा जब देखो काना का तिरे ना और ये दूसरी बहन का पती है दो भाईयों ने दो बहनों के साथ शादी की लेकिन दोनों भाईयों की एक दूसरे से बिल्कुल नहीं बनती समयुकता कितने भी लोगों फ्रतियोगिता में जीतेगा तो मेरा भाई ही मानिकराओ गाउं की बजाए तु भाई को सपोर्ट कर रही है कितनी स्वार्थी है और ये है तीसरी बहन की बेटी जहासी रानी हमारी तरफ से मेरे भाईया हिस्सा लेते हैं उनके पती हिंद्रजीत हरे अब बस भी कर आपने भाई की तारीफ नमस्ते और ये है पाचवी बहन मेरे दादा की दूसरी बीवी की बेटी इनकी सिर्फ एक ही बेटी है क्या बात है यो बाई तुम लोगों ने देखा क्या तुम लोगों ने इस खुशी को कभी महसूस किया है क्या है इन बेलों को इनसान से ज़्यादा इज़ती जाती है और स्वागत किया जाता है हलो फ्रेंज रेश शुरू होने के लिए सारे बेल इंथजार कर रहे हैं मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे आंकल गुडा सिंगमी जीतेंगे आज की रेश में मेरी मामा ही चीतेंगे मामा का नाम क्या है उनका नाम है गुडा सिंगम शीवा गोत्रम हस्तन नक्षत्रम कन्या राशी सव बेलों की जोड़ी रेश के लिए तयार है सब लोग रेड़ी है थ्री टू वन अरे मामा जी कहा है मामा हाई अरे मामा जी अरे मामा जी एए आप देख रहे हैं कि इस प्रद्योगता में बहुत समर्द अस्टकर हो रही है सबी प्रद्योगी अप्रफुरा जोर लगा रहे हैं देखते हैं किसकी विजय होती है और कोफ्य फार्सी मार देजाता है ऑब ऑब जिल दातर देखते रहेे और फ्रद्योगों का उस्αावाधा करते रहेे और ये देखिए गुणा की पर शंड़ा है जब दे जब दे लाए समी किसो के गठ्टियों की अप्ना पूरा रहा रहे हैं कभी कोई आगे हो रहा है, कभी कोई दीच आप रहा है लिगिंग कोई नहीं आ रहा है देखते हैं कोउची देखा जोसे जोसे आफ जोसे छाई! हाई!? रड़ करों हाई!!! यहाई! यहाई! वेरे मामा और कोडिया रसो ने एक साथ पढ़ाई किये थी चौथी क्लास से वो दोनों एक दूसरे से जगड़ते ही रहते थे खरीब बच्चों के भविश्य को रोशन करने वाले मिस्टर सूरिया वो आज के इस काहिकर में यहाँ पर थोड़ी ही देर में परा रहे हैं वो आज चुके हैं जोरदार तालियों से उनका स्वागत कीजिए बहुत बड़िया तुम्हारे जैसे लोगों की वज़े से अभी तक हमारी परंप्रा जिंदा है लाइए भाईया एक माला काफी नहीं है और दो माला चाहिए मतलब मैंने तो बस गाड़ी हां की असल में भागने वाले तो यह है अच्छा ऐसा है क्या ये लो तालिया अब बताओ अब तो खुश हो ना तुम्हारा नाम क्या है गुरा सिंगम भाईया नाम बहुत अच्छा है ये लो तुम्हारे जीत काई नाम ये लीजिये धन्यवाद बैटी नानाजी लीजिये अच्छा लग रहा है क्या चीज है अच्छे बात है जिस काम से आया हूँ वो बता के निकलता है आने वाले चुनाओं के लिए अगर आप कहें तो मैं भी खड़ा हो जाता हूँ मुझसे पूछ रहे हो अगर मैं किसी से कहूंगा तो कोई भी वोट नहीं देगा पूरे गाउ का वोट मुझे नहीं चाहिए सिर्फ आप का वोट मुझे चाहिए बहुत है क्योंकि आप इस गाउ में अकेले नहीं है ये पूरा गाउ ही आपका है पूरे 5000 से जादा वोट है इस गाउ में ऐसा है क्या इतने सालों से मुझे पता ही नहीं है भाई साहब कार्तिके की तरह ब्रमान का ब्रमन करने से अच्छा कि गनेश जी की तरह सिर्फ आपकी परिक्रमा कर लूँ मेरे लिए बहुत वजाएगा आप बात तो सही कह रहे हैं गनेश जी लेकिन अभी मेरी बात सुनता ही कौन है अभी तो सब गुना सिंगम की बात सुनते हैं बेटी की बात कर रहे हैं क्या उनको बुलाईए ना वो आज खेतों की जुताई के लिए गया है आप एक काम कीजिए आने वाले नौ तारिक को मेरे नातिन की कान की छिडाई के रस्म है अच्छा अगर आप उस दिन आते हैं तो सभी लोगों से मुलाकात हो जाएए गुणा मौसी आई है एक मिनट बेटी कांच दाई की रस्म में जरूर आईएगा बापा आज गंग मुली जरूर आईएगा अगरे सबको निमंतर दे दिया है ना कभी कभी ऐसा होता है कि जब हमारे घर में फंक्षन होता है तो कोई नाराजगी के वज़े से नहीं आता है मैं चाहता हूँ कि इस बार के फंक्षन में सभी लोगा है ठीक है ससूर जी सर को एक पत्रिका दे दो ये सर्फ तुम्हारे टीचर थोड़ी है मेरे भी तो टीचर है ना मेरी बेटी की कांच दाई की रस्म है जरूर आईएगा ठीक है बेटी जीजा जी सबके नाम के साथ उसकी उपाधी भी लिखी हुए है तो फिर मेरा सिर्फ नाम लिखा उपाधी क्यों नहीं लिखी सब लोग जादा पढ़े लिखे हैं इसलिए साथ में उपाधी लिखी लेकिन आपने तो सिर्फ दसवी तक पढ़ाई की है ना डॉक्टर के साथ डियार लिखा हुआ है एंजिनियर के साथ ईयार लिखा हुआ है प्रिंटिंग चलाने वाले वडिवेल जीजा जी के नाम के बगल में गर्व से प्रेस लिखा हुआ है मैं खेती वाड़ी का काम करता हूँ तो मेरे नाम के साथ किसान लिखना चाहिए अगर किसान लिखवाता तो लोग हसते ना जो हसेगा उसको चपल से मारूँगा गुणा सिंगाम किसान लिखवाई ये गर्व से पढ़ने में भी अच्छा लगता है मैं भी हर मैंने करीब डे अरे बेटा जी सासुर जी यह जो बोल रहा है वह बिल्कुल सही है मेरे ख्याल से व्यवसाय के बारे में किसान लिखना ही सही रहेगा अली जैना होगा मैं कुछ नहीं जानती नई पत्रीका चपवाईए नया चपाऊ बेवजा खर्चा मत करवाईए जी जा जी रहने दो बागे सब कुछ मैं सम्हा लूँगा ठीक है आदी उमा सब्सक्राइब हाई फ्रेंज आज अमारे परिवार में कान छेदने का फंक्षिन है मेरी चोटी बहन और भाई का मेरे प्यारे गुड़ा सिंगम पूरा गाउं चौंग गया उन्हें देखकर सबकी नजर सिर्फ उन्हीं पर है नाजा की तर्में उनकर स्वागत दिया जा रहा है दादी य तुम्हारे पिटाजी आ रहे है नमस्ते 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 सारे विष्टेदार आगे है उन्होंने पहले बता दिया था कि वह नहीं आ पाएंगे इसले उनका बैनर लगवाए छोटे जाट हुआ गए वह अंदर है एक यह है जिसके पीछे सारी लड़कें गूमती रहती है और एक मैं हूँ जिसकी तरफ कोई देखता तक नहीं है क्या हुआ अरे मामा आपसे जो लड़कियां मिलती है एक हजार वाट का इसमाल देती है और मुझे जो लड़कियां मिलती है ना क्वाप का स्माइल भी ने दिए क्या किसमत है मेरी कुंडली मामा कैसे हैं अरे जाओ यहां से जाओ खाओ अगर आप कहां तो ममी बापा को लेकर आती हूँ हाँ ठीक है आप हाँ कहेंगे तो काम चुट करने कर सकते हूँ पसीन आ रहे है पोच लो पापा भी कह रहे थे कि जल्दी जाना है न तो उस तरफ भी साड़ो साब को तो किसी दिर इसको सरूल मसा चखांगी मैं तीक है सर देखो तो कैसे गुणा को इंप्रेस करने में लगी है बहुत चालाख है लगता है सब लोग मिलकर इन दोनों की शादी करवा देंगे हाँ तो हम लोग किसलिए हैं देखती हूँ शादी कैसे होती है पू नमी गुणा की बीवी बनेगी इसे कोई नहीं बदल सकता है सबसे पहले उसका ही अधिकार बनता है वो बाहर की थोड़ी ना है शुरू हो गया यहाँ पे विधान सभा मामा इधर देखो यह पांचो बहन है न एक दूसरे के करीब हैं पैसा दिखाती हैं लेकिन अंदेर यंदर बहुत बड़ी गुट बाजी है यह अभी गले में तेरा भाई दानवीर करने का जो ऐसे लुटा रहा है चल चल बड़े रिती रिवाद दिखा रहे हैं यह अपना रिवाद सही से निभा रहा है और उनको देखी मूँ मूड कर जा रहे हैं बेटी को परनानी से आशिरवाद दिलवा दीजिए 90 साल के आसपास उमर होगी अरे सुनो जड़ा यहाओ चासी के बच्चों को कितने तोला सोना दिया जब मेरी बच्ची की कान छेदने की रसम होई थी तब तुम्हारे पापा ने छे तोले दिये थे अठारा तोला सोना पैनाने के लिए तेरी बेटी शहर में पैदा हुई है क्या हो साली साब अगर रीती रिवास निभाना ही है तो फिर एग जैसे निभाना चालिए न ऐसे भेद भाव क्यों करना है हरे अरे आप लोग फिर से शुरू हो गए जो नहीं करता है उसे तो छोड़ देते हैं आप लोग और जो करता है उसे टोकने की आदत पड़ गई हम लोग की हैं क्या हो छोटी ममी अपनी बेटी के गले में देखो और ममी तुम अपने बेटे के गले में देखो मैं क्या कह रही थी कि अब क्या दसर जी सोने की जैना है पहना दीजिए अरे भाई किसके घर में जगड़े नहीं होते लेकिन फंक्षन में तो सबको आना चाहिए न यह क्या है जब आप आते हैं तो वो नहीं आते और वो आते हैं तो आप नहीं आते रिष्टा तूड़ जाए तो फिर जुड़ नहीं पाता है देखे आप चिंता मत कीजिए दोनों भाईयों को मिलानी की जिम्मेदारी मेरी होगी ए जरा यहां क्या हो मा नानी अभी पता चला कि मामा ने हम सब को चैन क्यों पहनाया है अभी यह सारा खर्च जरूरी है क्या यह खर्च नहीं है यह तो बचत है सिर्फ दौलत कमाकर और कि जार सब्सक्राइब लग क्या रहें कि तुमारी शाधी पूनम से होगी यह सच है क्या नहीं मतलब मैं सोच रही थी कि अगर तुम अपने मुझे क्या देते तो मुझे यकीन आरे तुम भी ना किसी की बातों पर धियान मत करते जा ऑना अब बेटे की कमाई से घर पर बैठ कर खाने का आनन धी कुछ और है सुन बेटे, खेती बारी तो तुने समाल ली, बहुत अच्छा कर रहा है तू अब सोच रहा हूँ कि घर की जिम्मेदारी भी तुझे सौंद दू अरे चुप रही है पापा अरे पचास साल से तो मैं समाल रहा हूँ ना मुझे लगता है कि तू मुझे से बेटर समाल सकता है कितना अच्छा हो कि हमारे पूरे परिवार का एक गृफ फोटो घर की दिवाल पर लगे और ये मेरी दिली ख्वाहिश है और तब मेरे मरने के बाद लोग कहेंगे कि रण सिंगम शेर की तरह है क्या नाला जी आप ये क्या कह रहे हैं आप मैं इससे भी कठिन जिम्मेदारी तुझे दे रहा हूँ देख तेरी दोनों मा की आँखों से और तेरी पांचों बहनों की आँखों से कभी भी आँशू नहीं आना चाहिए कई मेरी आँखों में आशू ना आ जाया रुको रुको अरे रुक जाओ देखा नहीं रोकी गाड़ी बुड़ी देखकर भी नहीं रोकते हैं बेशारम कहीं कि या हुआ दादे से इस बोरी को लेकर खड़ी हूँ इसे बाजार ले च कि अउड्स करें अचाने हो तर मैं होरे उने माईब संसका थाइब कि अचलंडर यूण आइओ है तर एंचा है फ़ीजग क्या कि इस अदाऌ세 जोर से जोर से रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ जाओ यो दोस्त अरे नया दुलाए तो भूम रहा है काला पड़ जाएगा आँ भाई सही का आपने शादी में रिष्टेदारों को क्या देने वाले हो बिस्किट दूगा भाई यहाँ लोटा बर के कॉफी दे देना बिस् कैसा था वह जल्ली गुट्टू बहुत शंदार था भाई एक बार बोला तो समझ में आता है क्या है आप गाड़ी बीच में चला रहे थे हमने हौन बजाया था क्या अगर गाड़ी ने अटाई तो पुलिस को बलाऊंगा और मैं सिंहम को बलाऊंगा क्या फ्राइट चलान है क्या कौन सा गाव है शहर है तब तो मुश्कील है उस बोरी के अंदर जो बैंगाने ना उसको उप जाने के लिए कितने महनत और पैसिना भाया होगा पता है कितने साल से कंड़क्टर हो 15 साल से एक दिन किसान बन कर देखो उसकी जरूत नहीं है सिर्व एक दिन किसान के स जात रहे कर देखो तब पता चलेगा कि किसान कितना तकलीफ उटाता है पता होता तो दादी को रोड़ पर छोड़कर नहीं जाते आज के बाद इस बस में सिट नहीं होनी चाहिए हाँ यह सौन स्पैनर निकाल रेड़ी मामा अ है ले जाई से अ मामा आराम से आराम से जाने दो चलो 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 हो गया है कि अचा सुन हाँ मामा ड्राइवर की सीट में उखाड़नी है क्या बहुत देर से बैठ कर आ रहा है वह नहीं नहीं दादी को वह बीच रास्ते में उतार सकता है इसलिए वह जहां तक जाएगी महाता है सही है मामा दादी के उतरने तक या फिर पार्टी के उतरने तक मामा कवन है पार्टी है लगे रहो लगे रहो मामा उदर अपनी एसी गाड़ी खड़ी है आजाओ आजाओ चलो भाएया पांच रुपे दिये हैं मैंने एक रुपे वापिस कीजिए छुटे नहीं है बेटा अगर होते भी न तो भी नहीं देता टेकट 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 रहां किदर जाना है किदर जाना पता नहीं है ये किदर जा रही है वहाईaktis Lane पैसे वापस देना बेख रहा उंगा तो खुतने ति कंजुस कंजुस दग रहा है यह तो जो भी इसे शादी करेगा दीवार पे अपना लड़की के बारे में गलत नहीं बोलना चाहिए और हम लगता है मैंने इसको कहीं पर तो देखा है हर खुबसुरत लड़की को देखकर लड़के बोलते हैं किसको कहीं देखा है मामा आद्लका साव यह हमारे कॉलेज के एगरि कल्चर डिपार्ट्मेंट के हैड है आपके बेटे के बहुत सारे आठिकल सारे है अगर वो और कॉलेज में आकर स्पीश दिगा तो स्टुएंट्स को मोटिवेशन मिलेगा ना अरे ने ने मुझे ये स्पीच होगरा देना नहीं आता अरे उसमें कौन सी बड़ी बात है खेती के बारे में तो बोलना है वैसे ये फंक्षन कब है मार्च 27 को मुझे बहुत काम है ना 27, 28, 29 को हम फसल बोने वाले हैं ना तीस एक को केले के पौधे लगाएंगे अरे यार यह तो हुई बस वाली है ना संगीत बहुत ही अच्छा है ना सिर्फ संगीत ही दिख रहा है क्या मामा समस्थ दर्शिकों का बहुत बहुत धन्यवाज बड़ी नानी यहां तो यह अब देखिए हमारे चीफ गेस्ट मेरा पोता आ गया क्या करना मेरी कोई इच्छा नहीं है खौईश है अब हम गुणा सिंधमची से अन्रोथ करते हैं कि वो मंच पर आएं और दो शब्द कहें हैं मामा मेरे बारे में भी दो बात है कि वेल्कम सेर्ट धन्यवाज नमस्कार आप सबने खाना खाया गया मिक्टी पकड़ने वाला हाथ है पहली बार माइक पकड़ा है तो समझ में नहीं आ रहा है कि शुरुआत कहां से करूँ आपका संगीत बहुत ही अच्छा था अच्छा वैसे बड़े बुजर्गों ने कहा है कि धान का एक बीच और एक अच्छा शब्द दोनों भी एक समान होते हैं जैसे कि अगर हम एक अच्छा बीच अच्छी जमीन में बोते हैं तो वो सौ गुना ज्यादा फसल देता है जब इन्होंने मुझे यहाँ पर बुलाया तो मैंने तुरंट हां के दिया ज्यादातर माबाब बच्चों से पूछते हैं कि तो इंजिनियर बनेगा या डॉक्टर बनेगा या कलेक्टर बनेगा लेकिन कृशी का एक आप्शन कोई नहीं देता है लेकिन मेरे पिता जी नहीं मुझे पूछा था कि तो इंजिनियर बनेगा डॉक्टर बनेगा कलेक्टर बनेगा या किसान बनेगा मैंने तुरंट बोल दिया कि मैं किसान बनूँगा और इस काम में मैं बहुत ही खुश हूँ इसलिए मेरे पापा ने मुझे जू अप्शन दिये थे उसके लिए मैं अपने पापा को धन्यवाद कहूंगा देखा रिशी हमारे भारत की रीड की हड़ी है ऐसा बोल बोल कर लोगों ने उसे अपनी पीछे छुपा लिया है और हम इससे अंजान जी रहे हैं कुछ लोग इस बात को समझ कर आईटी का काम छोड़ कर खेती करने आते हैं तो उन लोगों को आम जंता पागल के नाम से बुलाती है कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जो कृशी करने वालों को अपनी बेटी नहीं देने की प्रतिकरिया रखते हैं विदेश में पढ़े लिखे लोग भी खेती करते हैं लेकिन भारती ऐसा है यहां किसे को खेती नहीं करनी है लेकिन मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ अमीर लोगों कड़ाइट और गरीब लोगों की भूख दोनों अलग अलग है जब आप ये समझोगे, उस दिन पता चलेगा कि किसानों को राशन के दुकान का चावल खिलाना ये कितना बड़ा राश्ट्री अपराध होता है। जब आप ये समझोगे, उस दिन पता चावल खिलाना बड़ाध होता है। अगली पीड़ी में कितने लोग खेती करने वाले हैं ये बात बहुत जरूरी है और यही हमारे घर की और देश की जरूरत है। मैंने ये सब तालियों के लिए नहीं बोला है, कोई किसी के सामने हाथ न पहला इसलिए बोल रहा हूँ। भविश्य में किसान बनने वालों के लिए मेरे धेर सारी शुपकामनाय हैं और मुझे जो मौका दिया गया है उसके लिए धन्यवाद है। मालिक बिटे ने अच्छी स्पीच दी ना, आखिर बेटा किसका है। मामा आपकी स्पीच सुनकर मन कर रहे हैं कि पूरा का पूरा ख़जाना लुटा दूँ आपके उपर। आपे सोने की मुद्राएं नहीं चाहिए है। वो पचास पैसे वाली किस बस में जाती है वो पता करके बता दे पास। पता कर लेंगे मामा। ये लीजे नाना जी आपके लिए गर्मा गर्म सूप। अरे वाह। थैंक्स बेटा। बेटा एक दिन की चुट्टी चाहिए थी मुझे। क्या बात है सर। इतना परिशान क्यों लग रहे हो। और उस दिन के बाद से वो लोट कर नहीं आया। अरे ऐसा कुछ नहीं होगा सर। कहीं क्या होगा वापस आ जाएगा पूश्टाच की जिए। बेटे जरा तुभी अपनी तरफ से पूश्टाच कर ले। ठीक है पापा। क्या बेटा साथ रुपया पचास पैसा दे रही है टिकेट तो आठ रुपय का है पहले का आपके पास बालन्स था ना अब बराबर हो गया और अज की बाद चुट्टा नहीं है ऐसा मत कहना पूश्टाच के बाद कभी नहीं करेगा पांच सो हजार का नोट बंद हो गया पचास पैसा भी बंद हो जाना चाहिए अर्थ व्यवस्ता बहुत जरूरी है आप सूपब हो ऐसा ही होना चाहिए आप बढ़िया आप दोनों बहुत अच्छी बाते कर रहे हैं जब सब लोग मजाग उड़ा रहे थे तब आप ताली बजा रही थी बहुत बहुत शुक्र किस से पहले है कि अधी कि अधी अधी और अधी चॉली सोडा इस पोस्टर को देखकर मैं चाहों गया था और सोच रहा था कि यह लड़की मुंबई में रहती होगी खुब सुरत लोग सिर्फ मुंबई में रहते हैं यह मॉडलिंग वगरा सिर्फ मुंबई में होती है हलो मैं मॉडल नहीं हूं तो फिर अभिनेतरी हो क्या है हलो मैं ओनर हूं ओनर किसका चॉली सोडा कंपनी की ओ अच्छा आप ओनर होकर खुदी एक्टिंग करती है क्यों वसंत कंपनी के ओनर ने सुर्णा स्टोर के अनाची ललिधा जूल्री के अच्टिंग नहीं की कि आजकल का फाशन है पाशन टीवी देखने वाले जानते हैं कितनी तकलीफ होती है अपना मूव बनकर आपने हमारा सोडा पिया है हां अच्छा टेस्ट है ना सूपार मिक्सिंग के लिए सही नहीं है सारे लोग वामिट करके श सुनो घर में इतनी सारी कारे खड़ी हैं यह सब छोड़के लोकल बाश शेरिंग ओटों में सफर करना अच्छी बात है क्या बहुत अच्छा है मामा यह सब पापा का कमाया हुआ है जिस दिन मैं इतने पैसे कमा लूँगी न उस दिन से ही यह सब यूस करने लग जाओंग क्या माम मुझे पहले याद दिला देती तो मैं कल केले का पूरा गुच्छा लेकर आती है यह सब क्या है गुड़ा तुम्हारे घर में रहती हूँ इसकी देखनी का रिवाज ठुकरा मत देना बनार से साड़ी पहन कर लड़किया कॉपी लेकर आती है ना आप भी मुझे अब इसी तरह देखना मेरी यह इच्छा है ठीक है वही पूरी जारे पागल महां से मिलिया ना चलो गर पे अब इसना शर्मानी की ज़रुद में है आप भी ना चीर्स कॉन है लड़की अपनी विरादरी की है गोड़ा सिंहम की बहन की बैटी है लगका दूसरी विरादरी पॉब्लिक प्लेस में कोई ऐसे दान दिखाता है क्या तो किस गाओं का है कौन है क्यों आप कौन है यह क्या करने आप पूछ के देख पता चल जाएगा तेरे बाप का नंबर दे क्यों अरद है मेरे फोन है आँ बोल बेटी मैं कोड़ी आरसू बोल रहा हूं एक जरूरी बात बता दो तुम्हारी लड़की जो है ना बस्टोप पे प्यार कर रही है तोड़ा समाल के रखो हमारे खांदान के लड़किया ऐसा नहीं करती है मेरी बेटी कहां जाती क्या करती है देखने के लिए गुण सिंगम है ना फोन रख हूं आज के बाद तुम दोनों के एक 300 बार उठक-बठक करनेगा तुम्हारी ब्रादी के लड़कियों का छेड़ता है यह कर रहा है अगर तीन दिन भी लगे तो भी लगाना है चलोट अ चलोट गुणा वो मेरा फ्रेंड है गुणा ऐसे ही खाड़े ओकर बात कर रहे थे और देलों बाते करने लगे पेरा फो कर इड़े वा हा फिर वह अओ कर फ़िए कर दो हम गुड़े और आगकर इन भी हा है कर दची Mental कर दो कैंई व हाहा ज हाहा अट है और कि य हाहा अगर किसी की मंगेतर को छेड़ोगे तो तुम्हे छोड़ेगा क्या फोन करके बुला आपने विरादरी के हीरो लोगों को सई का क्यों बै एक लड़का और लड़की हथ कर बात करें तो इसका मतलब सिर्फ प्यार होता है गया और इतने चिंदा क्यों हो रही है हमारे घर की लड़कियों के लिए जाती वोट यही ना हम अपने घर के बच्चों को कॉलेज भेजते हैं उनके साथ पढ़ने वाले बच्चों के भरोसे वो लोग अच्छा ख्याल रखते हैं यह सारा खेल मेरे साथ खेला है जाती बाद पा चलो चलते हैं अपने अरिये में अपना भाव बढ़ने लगा है यह बात याद रखना है अगर उसे किसी ने बिगाड़ने की कोशिश की तो एक बात याद रखना यह कोडियार्सू उस पर भारी पड़ेगा चल जा रहे मामा सोडा बोटल के बारे में फूर डिटेल पता चल गया नाम है कनका आहा क्या शुद्ध नाम है तो मेरी मा शियुगामी ने मेरा नाम चाइनीज में रखा है क्या एक लवत पैसे हैं कार में चल सकती है वो इतना धन्योंने के बाद भी वो बस में चलती है क्योंकि उसे साध़गी से रहना पसंद है इसलिए मैंने उसको रहे हो नहीं यार उस लड़की की साध़गी उसके चेहरे पर दिखाई दे रही थी मैंने तो उसको डूल लिया आप एक गोगल हो मामा गोगल नहीं गूगल अच्छा ऐसा है क्या घर की लौती बेटी है आज के बाद कभी रेस्ट करना हो तो ससुरी जी के घर पर है ऐसे लगता है पूरा बकरा ही निगल गया पापा आपने कभी प्यार किया है क्या यह सवाल किसे कर रहा है पता है यह यह यहीं पर है क्या है पापा आपको उतरने की जरूद्नी है रोड पर खड़े रोगे अच्छा नहीं लगेगा ठीक है इससे पहले रत पर बिठा कर लाते थे क्या कितने का दिया माजी पापा उस लड़की को दिखिए ना पंद्र रुपे के दो दीजिए बागी सब दो सस्ते बेच रहे हैं आप पापा आप से पूछ कर प्यार करूंगा इसलिए आपको यहां लेकर आया हूं मुझे गर्व से देख रहे हो या हीन नजर से देख रहे हो पापा इससे प्यार करेगा या शादी करेगा क्योंकि आज कल के लड़के जिससे प्यार करतें उससे शादी नहीं करते और जिससे पारी बाते सोच कर भी मुझे बहुत डर लगता है ठीक है बैटा तेरी खुशी मेरी खुशी है लेकिन कल जब ये बात घर में सबके सामने खुलेगी तो सिर्फ तेरी बहने ही नहीं तेरी माँ भी पूरे घर को सर पे उठालेगी उस वक्त ये मत कहना कि मैंने पापा से पू बेटे कभी भी परिवार ना भी खरने पाए ठीक है पापा किया जॉमी कैसा है तू कोडियार सु जरा प्ली स्टेशन आ सकते हो अरे आज शादी है सुब महरत निकला है मंगल सुतर देना मेरा काम है बात क्या है उदे शंकर नाम के लड़के को जो तुम लोगों ने बहु किस ने दिया है गुणा सिंगम ने सर आप आओगे तो दस मिनट में काम खतम हो जाएगा कल नाइट राउंड पे काम गया था वौकी टॉकी कैसे कुम हो गया साब इंस्पेक्टर गुणा सिंगम जो बोल रहा है वह सब जूट है फोसके और मेरे बीच में दुश्मनी है जूट है तो फिर वहाँ से भाग के क्यों चले गए जब मैंने किया ही नहीं तो डरू क्यो इसलिए आया हूँ हाँ सुनो सौमी जी सर साब को अक्यले में ले जाके समझा दो हलो दुलहन आ गई है भाई आ जाएंगे न अगले 10 मिट में भाई वहाँ पे होंगे कोडियार्सू गुणा सिंग हमने आपके आदमी को उठा लिया है पिचले मैंने बैल की रेस चब चल रही थी तब मास्टर जी का बेटा जिस लड़की से प्यार करता था उससे बात कर रहा था जात पाथ तुम अपने पास ही रखो मैं उस लड़की से प्यार करता हूँ उसकिशादी करूँ lasas सर पर चोट लगनी की वज़े से वो विचारव मर गया यह आपने क्या कर दिया भी या राजनिती करने और राजनिता बनने के लिए त्या करना चाहिए जैसे इसने किया एविडेंस नहीं मिलना चाहिए इसलिए उसकी बॉड़ी को जला कर उसकी राख को नदी में बहा दिया सर मैं उसकी राख भी नहीं देख पाया ऐसा कर दिया उन लोगों ने सर शंतर की कोडियार उसका बैगराउंड मत देखिये सर इसमें गर्णित मास्टर जी का बहुत नुक्सान हुआ है वह वहाँ शादी में था और तुमने मुझे यहां बुला के फसा दिया अरे अभी जा सकते हो सच में हाँ कितना हो सकता है 10 लाख 20 लाख 25 लाख बात करके देखते हैं जा के बोल अरे अरे मामला भी कर जाएगा आप खुदी जाके बात कीजिए इंस्पेक्टर गुस्टे से मारा था मर गया फाई आर तो नहीं हुए ना मतलब आपने उसको मारा ही आप कुबूल कर रहे हैं हम अच्छा सुरो स्वामी होने वाले मंत्री को सेल के अंदर लेकर जाओ कल कोट में ने प्रोड्यूस करना है ये उठ उठना आज तक सुवामी तुम्हारी तंखों के लिए काम कर रहा था आज पहली बार सुवामी ने सरकरी तंखों के लिए काम किया है मैंने तुझे सिख्षा दी और तुने मेरे ही पोटे को मार डाला नरक में सड़ेगा तु पुलिस मुटाबार शादी के बीच मैं भाई को आरेस्ट कर दिया पोलिस ना मामा कहा जा रहे हैं मंदिर में अरे आजम नहीं है नहीं है अरे सुन काँ चल गया अरे अरे काँ चल गया अरे अंदर चाय पी नहीं गया था मामा मामी को पठाने के लिए इस परफीले पानी में डखेल कर मुझे मानना चाहते हुआ बेटा बेटकर आराम से नालो ना कल आके सो के नालूंगा अपना ही है इधर हम लोग फैंसी कॉम्पटीशन में आये हैं क्या है भगवान वेंके ट्रामा पांडुरंगा गोविंदा गोविंदा यह कार्थी के नहीं है सौरी कार्थी के यह क्या मामा आपको पंचामरित लड़ू का फर्क नहीं पता है क्या चला गया आप सिर्फ खास दिनों में ही मंदिर आती है या हर रोज आती है मुझे रोज नाना पड़ेगा क्या माई लॉड मेरे मुवकिल पर आरोप लगाया गया है लेकिन इन्होंने समाज की बहुत सेवा की है पड़े पैमाने पर व्यापार करते हैं ये, पासपोर्ट को हम कोर्ट में सरेंडर कर देते हैं, आप से विंती है कि इनकी जमानत मन्जूर कर दीजीज़ साहब इन्हें जमानत देनी है या जेल भेजना है ये मैं तै करूँगा, छात्र का खून किया इनोंने, इनके गाउं में जाने से दंगा फसाद हो सकता है, इसलिए इन्हें 200 किलो मीटर दूर इस्थित मदुराई शहर के पुलिस टेशन में पहुँच कर दोनों वक्त साइन करना हो दारू के साथ खाना खाकर टीवी देखेंगे, फिर शाम को नीन लेने के बाद नहा धोकर साइन करने पहुँच जाएंगे, और उसके कुछ देर बाद नाइट शो की फिल्म देखने चले जाएंगे, मैं ये सब नहीं होने दूंगा, ये कोई साधानन हत्या नहीं है, एक शात्र की हत्या है, अच्छा तुम्हें तिरूपती कुंड तालाब पता है क्या, और ग्रेव का पेड पता है, वो क्या करता है, ये भी पता है, जमीन के पानी को खीच लेता है, वो पेड तालाब को चारों तरफ से घेरे हुए, तुम्हें काम करना है, तुम्हें हर दिन स आये सर आये क्या भाई इतनी जल्दी दर्वासा बंद किये भी ना बैठे हो बंद मत कर जेल में भी ऐसा ही खुला रहेगा इसी तरह रहने दे बातरूम में पानी मड़ डाल तेशाप की बद्बू से मुझे उल्टी होनी चाहिए पूरे दिमाग को उखाड़ कर फेकने जैसा मैसूस होना चाहिए मेरे खुद के गाउं में कदम रखने से रोग दिया ना मैं किसी भी आयोजन में शामील नहों सकूँ ऐसा कर दिया उसने भाई ओपर बैठी ना जेल में चाहिए नहीं देते हैं रे बेवकूफ जमीन पर बैठना है और जमीन पर ही सोना है मैंने खाने के लिए अलमुनियम की ठाली लेके आ ऐसे ही जेल में देते हैं जेल से बाहर आ गए हो जेल की बात मत करो बाई जाओंगा मैं वापस जाओंगा उस गुड़ा सिंगम को मार के जेल जाओंगा तब तक ऐसे ही रहूंगा बदियां बुझह तुं मुझे नींद नहीं आती हैं बहुत खना जंगल है तू अपना मूह बंद रख तह प्लेंजय क्या है कुछ नहीं तुम मुझसे प्यार कर रहे हो या फॉलो कर रही हो अप प्लेज प्यार ही करता हूँ फॉलो कर रहे हो कसम से बोल रहा हूँ अगर हिम्मत है तो मेरी आखों में देखकर अपनी राइट हैंड को लेफ्ट हार्ट पर रखकर मैं तुम से प्यार करता हूँ ऐसा कहकर दिखाऊ घलत नहीं है घलत नहीं है सिर्फ इस उम्रों में ही नहीं बूड़ी होने के बाद भी प्यार करूँगा यही मेरी इच्छ है अब मुझसे शादी करेंगी मैं बहुत खुछ रखूँगा जगड़ा करूँगा इतने दिन शादी क्यों नहीं कि ऐसा फील करूँगा और तुम भी शादी के बाद मेरे साथ बहुत खुछ रहोगी कसम से कहता हूँ यही अपना घर है जाओ कि आए कोई देख लेका आजाओ मुझे कुट्टे की तरह इधर उधर भगा कर उस पेड को कटवा रहा है और उधर वो मेरी बहन की बेटी से लव कर रहा है आज तक जो भूला नहीं सकते वैसा हाथसा और ना भूलने वाली भैयानक मौत अपने राज्य में कहां हुई है यह बताओ बहुत है बाई नागर कोईल में बहुत बड़े गुंडे हैं ब्यासर वाड़ी के मेले में दो टिमों की भी जगड़ा हो गया बाई मद्रई में भी दो परिवारों के पीच दुश्मनी थी भाई इन सबसे भी बड़ा बहुत बड़ा पूरा शहर इसके बारे में बात करें ऐसी मौत गुड़ा सिंगम की होनी चाहिए हलो बोलो न हमेशा हसते रहते हो ऐसे लगता है फोटो के च्वाने के लिए खड़े हो तो क्यों पसंद नहीं है गया अब इसके लिए भी आजोगे अर गया इसलिए मैं तुम्हें पसंद करती हो ठीक है आतिवर मैं युद्धे आहां ठोएट जल्दीBut तक निवें है जल्दी आहां पर आपके तो चुबकर मोच उस पैर में है तो दर्द यहां पर हो सकता है सुनो भागवान साले साब को कुछ नहीं हुआ कभी मेरा तो एकना खयाल रखना नहीं है क्या सफारी काड़ी को बीच रोड़ पे खड़ी करके साइड में करो ना हां कर देता हो ना देशी मुर्गी का सूप बनाया है थोड़ा सा पीओगे अरे हाथी का पैर नहीं मिला क्या नहीं चाहिए अरे बाप रहे चोट मुझे लगी है तेल का मसाज उसे हो रहा है इस दर्द से ज़ादा वो देखकर दर्द हो रहा है जो वहाँ पर चल रहा है मैंने पाया सूप बनाया है बेबी मा आप क्या कर रही है पंखा जाल रही हूँ अब आप बहुत ठंड लग रही है जरा आराम से करो बैबी अमा अब है सुन मा मा इतना दर्द हो रहा है क्या नहीं बहुत मजा आ रहा है अब तू क्यों रो रही है कुणा को कुछ भी नहीं हुआ है दो बार गुणा से दुश्मन ही निकालने की कोशिश की है कि हाँ ठीक है अहाँ घुर्णा के पास बहुत दॉपरा सेना 57 मा उनकी पीरां बड़ी रानी 05 करो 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 अचा पती को विगाड़ने वाली यह लोग है का नाना हाहं आप नशा नहीं करते क्या हर किसी को कोई नशा होता है मुझे तो अपने परिवार का श्राय है अब अ करता होना जोडत जोड़ ना आपके लिए भी बनाओ क्या मैं भी आती हूं क्या चिला रहे हैं किल कॉलेज की फीस भर नहीं है भूलना मत वह सब पढ़ने वालों के लिए भरते हैं तुम्हारे जैसे फेस्बुक अपडेट करने वालों के लिए नहीं सब्सक्राइब करें जरूरी कहों लेना बात कर गया तो बेटा सरह वहां पेट जाओ ना इसले ऑफिसर बुला रहे होंगे कि है अलो बुलो कहां हो और तुम कैसे अब ठीक हूं बस मामुली सी मोच है मैं तुम्हें अभी देखना चाहती हूं आओ कि क्या अरे बापरे यह नहीं हो सकता दीदी जीजा जी सब लोग देखने आए हैं भाई को कुछ हुआ तो सब लोग देखने के लिए आ गए हमारे बीच प्यार ही उतना है देखो कि तो पता चलेगा तो अब तुरन तुम्हें बता दो कि तुम साइशा नाम की लड़की से प्या दिया है क्या कह रही हो फिर पापा ने मुझसे कुछ पूछा तो नहीं हम खोदी सामने से बता देंगे यही उनकी इज़्जत होगी एक किसान को अपनी बेटी देने के लिए आप इतना सोच रहे हो बढ़े लिखे और पैसे वाले होते हैं उनको देखकर जलने का जमाना चला गया एसर अब तो जल्दी ही किसानों को देखकर जलने का समय आने वाला है पढ़ाई करके फॉरण जाकर एक लाग रुपे कमाने वाले लड़के से अच्छा तो अपने गाउं में किसान का काम करके दस जार महिना कमाने वाले को मुझे इज़्जत देना आता है देखो समस्या अभी कृशीग नहीं है वैसे तुमने अपने पापा को सब बता तो दिया है ना पापा को लड़की दिखाने के बाद ही मैंने प्यार करना शुरू किया यह तिल्ले नाइकम की बेटी उन्हें पता है यह क्या निया चक्कर है देखो मुझे कोई अतराज नहीं है मुझे पता है कि तुम्हारा परिवार बहुत बढ़ा है तुम अपने परिवार से बात करो उन्हें कोई इतराज नहीं हो तो रिष्टे के बात कर ले ना अभी उठा लो अब आपको नोड़ना है हम लोग पी लेते हैं ठीक है मैं आता हूँ चलता हूँ बेटे वापस आओगे अपने बाप की जैसे ही करोगे मैं समझा नहीं अगर मेरे घर पे लक्षमी आई तो फिर मैं यहां जरूर आऊंगा वो मेरी बेहन थी बोल कर गए थे लेकिन वापस नहीं आए बेटी पैदा होगी तो आएंगी बोला था ना अभी तो लड़का पैदा करकर भीजा था ना आऊंगा पक्का आऊंगा ससुर्जी कि मार ना यहां फैसला कर लिया है उस तरफ से जाओगे तो गांऊं 10 किलोमिटर दूर है इस तरह बीच जंगल में आकर मार खाओगे तो कौन बचाएगा तुम्हें डरना मत हम लोग तुझे आज मारने वाले इधर जंगली जानवर बहुत है वो तुझे खा लेंगे इसलिए हमने इस जगह को सलेक्ट किया है अगर मैंने मारा तो यह सारे जंगली मरने जाएंगे बेचारे क्या कर सकते हैं रूचा एक तरकीब बताता हूं तुझे अरे मामा अगर मैं इनके हाथ लगया तो यह मेरे साथ बहुत ही इंजॉय करेंगे तुम क्यों इतना डर रहा है तो बहुत ही भादूर है ना क्या बादूर हूं चुआ हूं मैं तो आवाज सुनते फुदक फुदक करके भाग जाता हूं मैं देख भाई बहादूरी दिखाने आला बहादूर नहीं होता है तो मैं बहादूर हूं क्या रे फत्म हो गया आप फोन पर ही रो उसकी चीक सुनते ही आपको जमानत मिल जाएगी तुम लोग सिर्फ उसका हाथ पर तोड़ना बाकी मैं आके खुद करूंगा ठीक है भाई हेलो डिया उस्पिटलर गया यहां गुट गुट जंगल में बहुत बड़ा उसकैप से बहुत खूण है इसे सर जल्दी आ जाईए ना सर उसमें से एक पीला शट पेना हुआ है उसके कान से बहुत खून आ रहा है सर सर उसमें से जो काला शट पेना हुआ है न उसका हाथ टूट कर लेट हाथ वह बहुत तडब रहे सर सर एक अम्बिलेंस काफी नहीं होगी क्योंकि सारे लोग जंगली भैस की तरह लगते हैं यहाँ पर हैं अगर तीन अम्बिलेंस भेजेंगे ना तो सब को उठा कर ले जाने में आसानी होगी आरे हो ना आजाओ यह सब क्यों मामा जब ठी करना है तो ठीक से करना है अब ही मैं मारूंगा और तू भी मारेगा ओके दिश्या डिश्या कि दोником को मारी को éénद कर दandırा विर अबान क्वान अबत्री आराओ है यह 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 जाता है? पर टो करता है यह जग उपो है अगर मुय हुआ है अटीश्आ है है कर दो को हमें शिवयों मारी मामा ऐसा मारो कि उसके दोनों कान के पर्दे फड़ जा मामा कर दोना उड़ ए जलाना है उप्ड़ आ ने उड़ी उड़ाया उड़ आ उड़ाया ने उड़ी जलाना कि अब धूब अब जो अब खूफ झाल अब यज थे पर कि अब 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 उब एप यजरे जिए यजरे लिए अब यजरे हैं हलो हेई हेलो हेई क्या हुआ तु लाइन पे गया आरोपी कहा है जमानत मिली या नहीं मिली जमानत ना मिले ऐसी दुआ कर जमानत मिल जाए दुआ करूंगा अगर मिल गई ना मर्द है तो सामने आ ओई भाग गए ना इस शादी को रोकने के बारे में सोचा ना तो उन सबका हश्र यही होगा अपने परिवार का कोई हुआ तो चाहे कोई भी हो घर में दो-दो लड़किया है फिर भी तुँ बाहर की रड़किस से शादी करेगा देखा ना बेटा, घर में समस्या हो गई न, पापा मैं इसमें क्या कर सकता हूँ, देख बेटा, मैं उन लोगों के सामने गिलगड़ा नहीं सकता अगर किसी ने भी मना किया न, तो मैं राजी नहीं होगा अगर किसी ने भी मना किया न, तो हम जित से कहें के उससे शादी करनी होगी, उसके लिए तु राजी है न? सब को मनाना मेरी जिम्मेदारी है पापा, आप अक्सर कहते हैं कि सब के साथ आपको एक फोटो निकलने हैं, ये जरूर होगा पापा क्या मामा, बिजली अंदर भी कड़क रही है, बाहर भी कड़क रही है, आपने तो ऐसे बोल दिया मामा कि जैसे मामूली स्कूल के बच्चों को बुला करके ग्रूप में फोटो निकलवाना है, लड़कियों को बुला करके उससे रजिस्टर्ड मेरेश कर लें, उसके बाद पैदा करने का प्रोसेस शुरू कर दीजे, उसके बाद कंप्रोमाईज होगा ना, तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, इसमें कम से कम तीन साल लगेगा, एक लोटार बेट सीट ले करके हर घर में जाके पंचाद करेंगे ना, तब यह समस्या का समधान होगा, तो इससे डरा क् गिराने के लिए सोच लेना, तो अपने पती को भी नहीं छोड़ती, बिल्कुल, घड़ चंडी है वो, आई मेन, एक दम चंबल की डाकू, एक्शन किंग, जोड़ मुझे, जोड़ दे, क्या है, और तीसरी, सम्युकता, आसूं की नीद, आसूं ही उसके हतियार है, वो उस जरा सी भी शर्म इमान दया कुछ है या नहीं, पता नहीं क्यों तुमसे शादी कर ली, मैं रानी की तरह रहूं, इसलिए मेरे पिताजी ने मेरा नम सम्युकता रानी रखा था, चौथे नंबर की है, जहासी की रानी है, नए, वो धिमान है, इन सब की एडमिन है वो, किसी पदमावती बहुत प्यार करती है, वो सिर्फ अपनी बच्ची के लिए जी रही है, अगर उस बच्ची को कुछ हो गया ना, तो वो क्या करेगी पता नहीं, अगर ये लोग ऐसे हैं तो जी जा लोग, फो, इनकी अलाबा कनका का मामा भी ना, क्योंकि सरकारी वकील इस मामल अगर चल देख लेंगे, अरे ये क्या उसी का फोन है, यार, हाँ, हलो, क्या है ये सब लड़की भी पसंद कर ली, चादी भी कर रहे हो, उसकी माबाप रेडी है क्या चल रहा है वहाँ पर, क्या कर रहे हो तुम वहाँ, दीदी, दीदी, अरे ऐसी कोई बात नहीं है, अरे ये तो 4G, 5G से भी तेज निकले, कुल मिला कर, एक तरफ रामायन और एक तरफ महाभारत को संभालना होगा, अभी तो शुरुवात है, मामा, आर्डर के हिसाब से पहले मेरे घर गाड़ी लेकर चलो, वहाँ से शुरू करते हैं, है, तुम लोग को शर्म नहीं है क्या, चलो जाओ यहां से, क्या जी, हमारी विरादरी के लड़ने माले को ऐसे बोल रहे हैं, अरे भाई, तो किस के सामने बोल रहे हैं पता है, वो मेरे मामा है, उनको हक है मुझे डाटने का, है, जाओ तुम लोग, मैं इसे भी करांगे, यहां से निकल जा, अपनी शकल दिखाने की दूरत नहीं है, इसे बोल दे, यहां से चला जाए, जो पूस्चार जी, सब टेक हारा, अलो कौन, क्या मैं तेरी दी बोल रहे हूँ, दी बोलो दी चार पाच लोग मिलकर तेरे चीचा जी को मार रहे, कौन सी दिदी है मामा बता नहीं यार कौन ने पूछा तो चिलाने लग गया कौन सी कौन से जाइब तेरी माँ तो तुछे फोन करती ना लोन कि दूसरी दिदी ना तीसरी में से पकड़ों कि दूसरी ही गई करक्वा मा मैं सबसे मार खाने मादा भई सब उसी को पीटते हैं आए कौन मार रहा है मेरे मौसा को देखते हैं आरे मारो मारो ठीक है ठीक है क्या मौसा हमेशा मारे लडो माट अरे मैं आरे घ्रणा होता तो तुझे फोन करके क्यों बलाती मैं काफी नहीं हुआ कुछ रिष्टिदारों के भी जबन को लेकर जगड़ा हो रहा है तो तेरी जी-जाजी सुल जाने की कुशिश कर रहे हैं तो फिर कौन से दी है तुझे खाने की पड़ी है मोटी कहींगे आके तुझे बताता हूं अरे जल्दी चलो मामा जल्दी चलो क्या कर रहे है जल्दी घुपाओ बैटने दो चलो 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 अब लगा के दिखाईने सोचना है कि पूशने माला कोई नहीं है लोगों का बाप आ गया है के एक यह ले जोड़ना नहीं है जोड़ना मार शेक मार शेक मार शेक मार शेक मार शेक कोई भी मेरे जीजाजी पर हाथ उड़ाएगा ना तो उसके टुकड़ा टुकड़ा कर दूँगा क्या हुआ था कोड़े एरसु जमानत पर बाहर आ गया ना तो ये लोग मेरा बैनर हटा कर उसका बैनर लगा रहे थे चल अंदर आजा एक अच्छी खबर सुनाने आया था इतने में यह सब हो गया यार शादी के बारे में क्या? वही तो, अब तक उस बुद्धिबान ने बता दिया क्या? मुझे लगा था कि ऐसा किसी ने नहीं बताया हमारे लिए अगर खुशकबरी है तो तेरी शादी ही हो सकती है अच्छा, वैसे लड़की का नाम क्या है? कनका क्या? क्या का था? करने मीटा है कान करवा है कौन है वो? प्यार करता हूँ, उनका भी बाउत बड़ा परिवार है हम बाउत अमीर है प्यार करता है तो अच्छी बात है पर मैं सूच रही थी कि किसी पहचान व्राली लड़की से शादी करता तो अच्छा रहता ना मैंने तुछ से यह सब कहा ऐसा किसी से भी क्या नाम था मैं नहीं बोलूंगा हुमारी शादी में सब सब आगे मैं खड़ा मिलूंगा धन्यवाद जी-जा जी ठीक है ठीक है किसी लिए बोला था न मामा पहले मेरे घर आने के लिए देखा न कैसे positive waves आ रहे हैं अभी तक मेरी की बात खत्म नहीं हुई है मेरी सिर्फ तीनी कंडिशन है मेरा बाप शुरू हो गया पहला नेम्स श्रीमान तामर मलालन सेंडियार बीए पत्रिका में पहला नाम मेरा आना चाहिए और अक्षर बड़े और शांदार डबल कलर में नेम्स में मुझे कोई बेज़ती नहीं दूसरा अभी नहीं बताऊंगा वरना तुम लोग टेंशन में आ जाओगे तीसरा रेशम की धोती और साथ में कुर्ता और पांच तोला सोना किसको बेचके तू अपना मुझ बंद रख गुणा सिंखम की शादी में टीमस आकर खड़ा रहेगा तो कैसा लगेगा सुचो अब दूसरे पर आता हूं मेरा सगा भाई मेरे भाई को शादी में मत बुलाना वो नहीं आना चाहिए अगर वो आएगा तो यह नहीं आएंगे यह शादी में इसलिए कर रहा हूं था कि आप दोनों भाई मन से गिलेशिक भी मिटा सको पापा की यह इच्छ है क्या कहा गि पाला था जायदात की लालच में बड़े लोगों के सामने मुझे बेज़त करके कोट लेकर चला गया कहां कोट में अंडरलाइन उसकी ऐसी नियत की वज़े सही भगवान ने उसे बच्चे का सुख भी नहीं दिया जी जाजी एजी कब तक ऐसे ही रहेंगे हजारों की इच्छा यही होती है ना कि अर्थी को कांधा देने वाल अपना हो और जायदा तो हम मर जाएंगे तो उसके बाद थुड़ी ना लेकर जाने वाले हैं आपका जुठा दूद्ध पीकर वो पले बढ़े हैं आप बुलाओगे तो आ जाएंगे मैं उन्हें लेकर आता हूं कि चीढ़ी की शादी में उसे नहीं बुलाओंगा खि निभेश अ भाई अब तक आप MLA बनकर संसाद में बैट सुके होते लेकिन उस गुणा सिंगम ने आपको चौराई पर बिठा दिया उसे छोड़ना मत मैं ठीक हूं भाई आप नहीं आये तो मैंने शादी कैंसल कर दी मेरी शादी आपकी मौझूदगी में होगी अगले मैंने चार तारीक को शादी है आप जरूर आईएगा कार्ट फिर से प्रिंट होने को दिये हैं तुम लोग जाके खाना खालो आप लोग जाईए तरी वफदारी से मैं बहुत खुश हूँ लेकिन अगले छे महिने तक मैं कुछ कर नहीं सकता समानत मिल गई आगे प्रॉब्लम नहीं होगी भाई समानत तो उसकी मिलिये जो मैंने किया ही नहीं है लेकिन अब मैं किसी का खून करके जेल जाने वाला हूँ भाई तू फिक् इनके बारे में पता लगा है आजाओ मेरे लाल मेरे काले तुम दोनों आने वाले थे ना इसलिए देखो मैंने मुर्गी बनाई है आपका ये प्यार दिदी आपके प्यार नहीं मुझे बांद कर रखाया बहुत अच्छे खुश्बू आ रही है लाओ तो क्यों मेरा मू न मैं खुशकबरी बताओं इससे पहले मैं थोड़ा खाना का लेता हूं क्या है बोलना आप मुझे चिकन खिलाने वाली हो और मैं आपको शादी का खाना खिलाऊंगा पहले बोल कर दो देखो तू शादी कर बच्चे कर और बच्चों को मुझे दे मैं अपने हाथों से पाल उसने का तुम होट जीजाजी कैसे हो अच्छा हूं सुनने में आया है की तुम शादी करने वाले हो कहां कर रहे हो उसी कर रहे हो उसी करर हो थायँ से शादी में खाने से मना किया होगा ना सीनना ठोग कि भोला कि यूजे कर पढ़ा कि युक नंबर का फालतू हमेशा मेरे खिलाब बोलता रहता है वह कि शादी करिवाने के लिए पांच तोला सोना भी मांगा होगा वैसे इतना सोना देesto नहीं चाहिए तीन तोला काफी है मेरी बात सुनों वो आदमी शादी में नहीं आना चाहिए बस मैं कुछ और नहीं चाहिए अगर बुलाना हो तो इनी दोनों को ना बुलाओं क्या बात है इच की आ रही है दोनों भाई जायदात के लिए जगड़ा करने यह अच्छी बात अधे रही है जीजाजी आप दोनों को एक साथ हो जाना चाहिए अडर्ररर नहीं मिल्ना मिलना जीजाजी दिल में इतनी कड़वाहट की ओबरके रखी है करवाहट नहीं कुस्सा है तो मुझ में गुस्दा नहीं पति इस खाना-पना कर खिळाती रहे खाना कर ख़िलाती मामा पडोस का घार है कैसी हो मैं ठीक हूँ तुझे क्या करना है तुम लोग तो खुश हो ना भाई साब कहां पर है गए होंगे कहीं रोजी रोटी की तलाश में एई ऐसे दर्माजे के पीछे बैठ कर आंसू बहाएगी तो चपल से मारूंगी एठा मुझे आपसे एक बात क खोश रहो वो भी बहुत अच्छी लड़की है आप देखोगी तो आपको भी पसंद आएगी आप सब आओगे तभी तो शादी होगी ना मैं कैसे आ सकती हो ए सुन अगर तुझे जहर वगेरा पीना होना तो दर्वाजा खोल कर पीना पढ़ना मर्के साड़ जाएगी अग की वज़े तू ही है अब मुझे गुसा दिलाकर और बोलने पर मजबूर मत कर अगर मैंने कुछ उल्टा सिदा के दिया तो सब लोग मुझे ही बुरा कहेंगे तो चंदा दर्वाजा खोलो चंदा चंदा जब से पैदा हुई है चितना अपने बाप का नाम नहीं लिया तुम पढ़ी लिखी लड़की हो तुम्हे खुद बताना चाहिए कि अच्छा बुरा क्या है अच्छा मुझे तुमसे बात करनी है दर्वाजा खोलो ना मैं तुम्हे नापसंद नहीं करता तुम एक बात बताओंगा तो तुम खुद समझ जाओगी खोलो दर्वाजा ठी अब तुम शुरू करेंगे यही होना था गाओ में हर कोई मर रहा है पता नहीं मुझे मौद क्यों नहीं आ रही है मैं क्यों इस घर में बहु बन कर आई मेरी किसमत ही फूटिया है अरे नहीं उठाओंगा तू कर यह कौन से नंबर है अलो हलो कौन है हलो हाज जुजजजी मैं सालाबात कर रहा हूं हमारे राज में जिनकी शुब मूरत में शादी होती है तुम कौन से वाले हो जिजजजी गुणा सिंगम बोल रहा हूं अच्छा आप कहा हो अभी क्या बात है बोल ना शादी के बर में मुझे तुझे जब करना है उस दिन कर ले ना और मैं शाद पाप किये ना उसको धोने के लिए काशी जा पांच मिनिटे जाओ मैं बस अभी आ रहा हूं आप ठीक है जा जा जी जा जी बस टेंट पर आगया हूं कहां पर हो आप अपनी मर्जी से अपने टाइम पर आएगा तो कैसे चलेगा जी जा जी बस निकल गई क्या बस नहीं न अरिवार बिखरा पड़ा है मैं काशी जा के क्या करूंगा अचा अभी कहां हो जी जा जी इबी आफिस में कनेक्शन पूछा दे बिना यह लोग घसीट जा रहें कनेक्शन दे रहे हैं मैं जहर खाके मर्जा यह कहने के लिए यहां आया गवर्मेंट ऑफिसर किसानों को ब मेरे अधे मिघ्यों आए हैं सवाल पर सवाल किया जा रही हैं जब मैंने फों इचान यह मेरे कले में मंगलसुत्र पहनाना इतना असान है क्या मैं भी तुम्हारे साथा आचाओ तुम्हें मेरे साथ लाना है इसलिए तो मैं नी मुसीबत खेल रहा हूं अरे मामा उनी का फोन आ रहा है अधा मध उठा बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही है ना जानू अरे फोन तो उठा आई मिस्स यू मामा अरे फोन तो उठा एलो आप बोलो जी जा अपनी शादी के चकर में तू मेरे घर से मयात तिका लेगा यहाप क्या बात करे हो मेरे बीवी ने जहर पी लिया है बड़े होस्पिटल लेके जा रहे है अगर उसे कुछ हो गया ना तो मैं किसी को छोड़ने वाला नहीं क्या हुआ ममा उसमें जहर पी लिया यार अरे पाप रे ट्रीप्मेंट नहीं करवाना है मुझे बश्यवाब चाहिए बड़ना मर जाओंगी इसको देखकर लगता है किसने जहर पी है क्या अधिती जहर क्यों पी लिया अरे आप ट्रीप्मेंट कीजिए ना मैं क्यों जहर पीऊंगी जिसको तुमने शौदी करने का सपना दिखा पढ़े लिखे लोग सुसाइड करने पर तुले विए हैं यही सिखाया जाते हैं तुम लोगों को एक जहापड़ दूँगा सार इसका ट्रीटमेंट करो वो जो बैठी है वो ट्रीटमेंट नहीं करने दे रही फरस्ट एट दे दिया मैंने एक कामकर तू इससे शादी करे वरना इसकी लाश को ले जाकर दफ ना दे गई यह सब क्या है यह दिन देखने के लिए हम लुक साथ पले बढ़ें मेरे चांदनी इतनी कमजोर है यह फैसला मैंने क्यों लिये तुम्हें समझ में नहीं आया ना ठीक है उस लड़की से बात करके मैं तुम से शादी कर लेता हूं कॉन सारू मैं कॉन सारू है कॉन सारू है आए मैं वचण देता हूं तू अभी अभी उसे वचं दे यह बच जाएगी तो अभी बाद नादाजी को हाँ अभाँ सीरीयों वो क्या आफ कर रहा है जल्दी जल्दी अरे बाबा ड्रीट्मेंट जो भी याँ अरे देखें अरे मामा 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 रुको रुको उनको कुछ नहीं हुआ है अरे वो ठीक है मैंने जूट बोला था मामा एसी बाते क्यों करते हो कोई नहीं है मामा जी चुक्के से नहीं सुन रही है मामा इस शादे के लिए कितनी तकलीफ उठा रही है यह बात मैंने उसे बता दी ती उस दड़की ने कहा थे कि मुझे सब कुस लाइब दिखाओ मैं देखना चाहती हूं कि आखिर चल क्या रहा है वहां पर उसने कहां से स हाह हाह मुझे तलाग दे दीजिए ये कैसी बाते कर रही है तू मुझे तलाग दे जिए साट साल के हो गए अब आपको तलाग की क्या जरूरत है लोग आपे हसेंगे नहीं क्या क्यों पचास साल की उमर में बेटे के लिए घूम रहे थे तब लोग नहीं हसे थे ये तो कैसी बाते कर रही है तेरी जबान कटके गिर जाए बस किजी मा इस घर में बहुत जीलिया मैं मैंने बस हो गया अब मैं चैन से जीना चाहती हूं परिशानी को और मत बढ़ाईए मुझे तलाग दे दीजिए क्यों ऐसे बात कर रही हो मा तुम क्यों मुझे तकलीफ दे रही हो तुम लोग तुम लोग ही मेरे वारिस को चोट पहुँचा रहे हो तुम्हारे पापा मुझसे मेरी पसंद नापसंद जाने बिना ही इनसे शादी करवा दी अपनी इच्छाओं का गलाग उटकर इनके साथ चली आई आज तक अपनी पूरी जिंदगी मैंने बस इनहीं के हिसाब सजी है और उस भगबान ने मुझे बेटा देने के बजाए एक बेटी दी वो भ अच्छा परिवार है अच्छा घर है कहेकर उसकी शादी करवा दी गई और शादी के दो साल बाद ही उस शराबी ने उसका मंगल सुत्र छीन लिया उससे कहा कि वो दूसरी शादी नहीं करेगी और तुम सब लोगों ने भी उसे वैसे ही छोड़ दिया 65-70 साल के आदमी श बहुत हो गया आज के बाद मैं अपनी बेटी और नातिन को खुद ही सबाहल लोगी सुन मार जाने दे पटाओ माँ जोड़ माँ जोबी बात हम करनेंगे ना जाने दो से मेरी बात तर तो अब उसी के बार में सोचेगे हलो आप से मुझे बात करनी है मैं कला हूँ क्या हाँ अजी मिलेंगे तो अच्छा रहेगा ठीक आता हूँ आए नमस्ते बेटे ये क्या घर आए मैंमान का स्वागत करना चाहिए गुस्से मैं नहीं जाना चाहिए आव बेटा काफी लेकर आओ ठीक है देखो बेटा ये मेरी बहन है नमस्ते आपके पिता से शादी होने वाली थी आपके खांदान में लड़की नहीं देना इसलिए जगडा कर रही है वो सब तो छोड़ो मेरे खांदान में शादी चित्रा और पूर्णिमा मूरत में होती है तो ये शादी भी उसी मूरत में हो तो अच्छा है ये क्यों बोल रहा है उसके पीसे वज़े हैं मुझे पता चला है कि तुम्हारे घर में बहुत बड़ी प्रॉब्लम चल रही है यहां के लड़के लोगों का भी इरादा कुछ ठीक नहीं है बस एक दू महीने की ही तो बात है अगर जहर पीने की वज़े से कुछ हो जाता तो क्या करते हम लोग हां तो फिर हम सब लोग यहां पर क्यूं है उससे किसी और से शादी करने के लिए छोड़ देंगे क्या हां सही का समझाईए इसे तू घबरा मत वही तेरे गले में मंगा सुत्र डालेगा और इसे कोई न अगर आज की बाद मैंने किसी के भी मुह से उसकी बाद सुनी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा मानिक राओ की बेटी आखिर बहला जहर कैसे पी सकती है आपको हाट अटक आया यह जूट बोलकर वहां जाकर चित्रा पोणिवां में शादी की तारिक पक्की करके आए यह बेसकती है मैं क्यों सिंदा रहू हूं मैं चलो आप लोग निकलो हम तीनों के मरने के लिए यह बता टाइम क्या हुआ है दस बज रहे है दस बजे पकड़ा किया तो फिर बारा दो घंटे अंदर यहां भीट जमाओ जाए क्या सरकस दिखानी है क्या हाँ सरकस ही दिखाएंगे अभी देखते जा जी जा जी जी जा जी अरे इसकी बेटी हॉस्पिटल में थी ना तब प्यार है ना इतने साले साली होने के बाद भी तुम लोगों करता है था निकरा हम не लोग ने करें मरने वाला हूँ बहुत सालों से मेरे दिल में करके सफारी सूट को उतार दे मुझसे बरदास्ट की हो रहा जब मैं मर जाओंगा तो मेरी मैयत में धूती कुर्टे में आएगा कि नहीं आएगा बोल जी जा हुआ बार बार एक ही बात कर रहे हैं अब अंदर जाए लगता है यह फिर से मुझीबत खड़ी करने वाला है आप तो है कि यह कहा ले जा रहे है इस के रहे हैं यह क्या करेंगे अरे यह क्या करेंगे सब को बहुत जल्दी है ना तो मैं यहीं पर मर जाता हुआ अब आपको और भीजो रहे हैं हम लोगो हम भी मर जाएंगे तो शाथ चोड़ अरे जाओ पानिलिंगरा आप चोड़िए आपके परिवार में इससे शादी करो इससे शादी करो दो हिस्से में बट गया है ना देखिए यहीं आप लोगी प्रॉबलम है परिवार में राजनीती नहीं होनी चाहिए राजनीती में परिवार हो सकता है वो चाहिए किसी भी लड़की से शादी कर ले पर वो सोड़ा वाली इस घर में नहीं हमारा भाई है हमारे घर में इस शादी करनी पड़ेगी हाँ बिल्कुल कि यह तो फूट गया इतना बचाय क्या भुख खड़ कहीं का कैसे ठूस रहा थो तो उस गुड़ा सिंग्वं से प्यार करती है क्या लड़कों ने बताया मैंने विश्वास नहीं किया मामा विश्वास कीजिए मैं सच के रही हूं सुन मैं उसे बिल्कुल पसंद नहीं करता हूं हाँ मैं उसे बहुत पसंद करती हूँ तो उसे प्यार मत कर यह तेरे लिए भी सहीन ही होगा और उसके लिए भी मेरी जिंदगी का फैसला मैं ही करूँगे पहले उसके घमंद को मारना होगा उसके बाद उसकी जैदाथ को फिर उसको मारूंगा आवाज से लग रहा है कि तुम्हारा मूड खराब है अरे बापरे मेरी आवाज सुनकर पता कर लोगी कि मैं किस मूड में हूँ तुम्हारी आखों को देख कर समझ सकती हूँ कि तुम किस मूड में हो मुझे अभी तुमसे मिलना है ऐसा है क्या अच्छा अपनी आखे बंद करो अपने रूम में सारा काम खत्म करके तुम मेरे लिए वेट कर रहे हो फ्रेश होकर तुम्हारी मन पसंद पिंक नाइटी बहन कर तुम्हारे करीब सोकर तुम्हें कस के पकड़कर तुम्हारे माथे को चूम लिया फिर तुम्हारी आखों को और फिर तुम्हारे होटों को घस के चूम लिया मेरी शोना तुम्हें चल्दी घर पर लाकर साड़ी पैना कर सिंदर लगा कर तुम्हें बीवी के रूप में देखना चाहता हूं मलक अमारे केले के तारे पेड़ों को नष्ड कर दिया सब कुछ बगभास कर दिया उन लोगोंने हा यह भगभास बदमाश रही किया कर दिया किस बदमाश रहें किया तो when हुआ है माले हुआरे जोरी बेले को कि जी रहे मार डाना जी के माले में जोरी में जोरी क्यों तो खुआ है बहुत बुरा हुआ माईक अच्छा नहीं हुआ यह मुझे वहाँ पर देखने दो बेटे रुख जा रुख जा बेटा नहीं के हो गया पापा नहीं बेटा पापा मैं उसे सिसा नहीं जोड़ू गया व्का प्धे के लिगा जा हुआ जा जा हुआ मालिक बैलों को खेतों में दफना दिया है देखे मालिक पहले ये कितने खूबसूरत लगते थे अब चारों दरफ सन्नाटा हो गया है बाई साहब पाँच हजार केले के पेंट दो प्यारे प्यारे बैल इतना सब कुछ खत्म हो जाने के बाद चाहे जितना बड़ा आदमी हो दुख तो होता ही है क्या सर घर में इतना बड़ा मातम चाया है परिवार वाले आये नहीं किसीने अलग कर दिया क्या गुड़ा सिंगाम मातम है क्या नदी के किनारे बेड कटवाने में तेरा हत था न और हो सकता है उसी गुस्से में मेरे लड़के ने तुम्हारे केले के पेड़ और बैलो को मेरे नहीं चोड़ूँगा तुम्हारे नहीं चोड़ूँगा तुम्हारे परिवार को मिटादूगा तुम्हारे को अंदर लेकर जाओ मां चोड़ूँगा नहीं मैं हमेशा आपकी मदद करूँगा आपको किसी भी चीज की जरूरत हो तो बेहिचक मांग सकते हैं उसने सिर्फ अच्छा इंसान होने का ढोंग किया था उसको अच्छी तरह सबक सिखाना होगा आपकी बेटी की शादी उससे नहीं हुई इसलिए दुकी मत हुई है मैं कर लूँगा उससे शादी अगर आपको यतराज ना हो तो जरा इन्हें समझाओ क्या सोच रहे हैं साडू भाई ये खुद हात मांग रहे हैं जब ये खुद आये हैं तो इतना सोचने की जरूरत नहीं है वैसे भी वो गुणा सिंगम बहुत हैंकारी है आपकी मर्जी जैसा चाओ वैसा ही होगा अरे हाँ कहा दिया इन्होंने चोड़ दे बहुत पर दो रहा है दीदी मां चलो खर चलते हैं मां आपके बिना खर सुना सुना लग रहा है मैं भी इतने दिनों से इंतजार कर रहा हूँ कि आप आओगी मां चलो न मा घर में इतना कुछ हुआ फिर भी आकर देखने का मन नहीं किया आपको मां चलो न मा दीदे दीदे ए सुन तु भी इनके साथ मिल गई है क्या मुझसे बात नहीं करेगी मुझसे बात नहीं करना चाहती है दीदे ये मां क्या बोल रही है हमने कभी से नवकराने की तरह रखा था दीदे दीदी, दीदी मुझसे बात करो दीदी, मैं आपसे ही बात कर रहा हूँ, हमेशा मेरे सपोर्ट में बात करती थी न, तो आप क्या हो गया आपको दीदी, मुझसे जाने को कहों मैं चला जाओंगा, लेकिन ऐसे खामोश मत रहो दीदी, मेरे चहरे से भी नफरत हो गई है कि आ मामा अगर मैं सिर्फ आपका भामजा होता तो यहां कभी नहीं आता आपका दोस्त हूं बच्पन से इसलिए आया हूं मामा यह सब क्या हो रहा है मामा मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है मामा पुरुशत्म कितना बदल गया है आपके शाधी को रोकने के लिए वो क्या क्या नहीं कर रहा है अपने चांदनी के शाधी उस कोडिया रसुस करवाने के बाद चल रही होसकी चांदनी की शादी पक्की करवाई है क्या वो भी है खूनी के साथ वही मेरा दामाद है अब क्या करना है कौन वो खूनी मेरी चांदनी की साथ शादी करेगा क्या मुझे गुस्सामा दिलाओ मैं तुम सब को मार के अंदर जाओंगा मेरी बेटी की शादी मैं किसी से भी कर र तू होता कौन है चांदनी हमारी घर की लक्षमी है मेरे गुस्से की वज़े से उसकी जिन्दगी खराब मत करो तुझे इतनी चिंदा करने की ज़रत नहीं है जिसकी किसमत में जो लेखा है वही होगा तुझा जाके उस सोडा वाली से शादी कर ले चांदनी मैं तुमसे बात सब्सक्राइब कर सकता हूं लेकिन शराब नहीं प्यूंगा तो मामा आज तुमने इतनी क्यों पीली मामा आँ बोला तो था मेरी दीदी का पती शराब पीकर मर गया था इसलिए मैंने ना पीने की कसम खाई थी लेकिन बहुत बेज़ती कर दी मेरी लगा था शराब पीने से दर्द कम होगा लेकिन वो तो दर्द और भी बढ़ता जा रहा है मेरा घर खुशियों से चेक रहा था लेकिन आज शमशान की तरह लग रहा है दूसरे को रुलाने वाला इनसान खुद एक दिन रोता है मामा सबकी वज़े मैं हूं कह रहे है इसलिए किसी से ज्यादा प्यार नहीं करना चाहिए वो या तो जखम देगा या जखम और कोई मुझसे प्यार भी नहीं करती है तुझे मुझे पर प्यार नहीं है चल मामा घर में चलते आजा मामा वह मंदिर मैं अंदर नहीं जाओंगा अरे तो फिर नहां के आते हैं यह सब लोग इदर ही है ना मैं भी यहीं पर लाएगा मामा अपने बच्चे को इस आलत मे मैं देखूंगे असर नहीं सोचता है कल सुबह ही सबको बुला कर एक फैसला लेते हैं यह बहुत ज़रूरी है ए रानी तुम मुझे वहां लेकर जाएगी या नहीं नानी मैं कह रही हूं ना वहां मत जाओ मानती क्यों नहीं आज मुझे वहां जाना ही है बहुत दिनों से सिनका इंतिजार कर रही थी करनका तुम कार में रहे ना मैं बात करके आता हूं ठीक है पापा अरे सुनो कहा हो अभी आई जी बताइए क्या लें गया नहीं वो सब कुछ नहीं चाहिए जी है नमस्ते आपके सामने अचानक आकर खड़ा हो गया आप सोचकर उलजन में होंगे ना कलीन या जब कॉलेच से आ रही थी तो कुछ लोगों ने उसके साथ छेड़ छाड़ की कि निया किसी तरह उनसे संभल का रात हो गई पूश्टाच करने की बाद पता चला कि वो कोड़ी आरसू के आदमी निकले मेरे लिए मेरी बेटी ही सब कुछ है उसे सही सलामत आपके घर में सौंब दू तो मुझे चैन मिलेगा अब इस बारे में आप क्या सोचते हैं वो आप बता सकते हैं बहुत दिनों बाद आये आजओ बैठ कर बातें करतें औरे बाहर क्यों खड़े हो आजओ अंदर आओ मैं यही better कूं बड़ाया बेटने के लिए बोल रहा है क्या बात है बापा, सबको बाहर बैठा कर रखा है अरे ऐसे ही बाहर बैठ कर बातें करेंगे न, तुम बैठो न, आओ दरसल मैंने एक फैसला किया है, क्योंकि मेरी उम्र हो चुकी है इसलिए मैं चाहता हूँ कि मेरी सारी जायदाद सभी बच्चों में बराबर बराबर बांट दिया जाए इसलिए सबको बुलाया है मैंने मुनीम जी, जरा कागजात वगरा लेकर आईए हाँ, बड़ी बेटी महालक्ष्मी, तुझे क्या चाहिए बता पापा, अभी ये सब क्यों? तुझे वो फार्म हाउस पसंद है ना, तो तू वो रख ले वैभो लक्ष्मी बेटी, तुझे क्या चाहिए? मुझे कुछ नहीं चाहिए पापा ए, तेरे बाप के दिल में क्या है ये पहले से जान ले वरना बाद में पच्ताना मत अपने बेटे को क्या दे रहे हैं, पहले से ही पूछ लो आप अपने बेटे को क्या देने वाले हैं, पहले बताएंगे क्या? मैंने उससे पूछा था कि तुझे जाइदाद या लड़की में से क्या चाहिए तो उसने कहा था पापा में खुद कमालूंगा उस लड़की से उसकी शादी करवा होगे यही कहना है न आपको क्या फरक पड़ता है अच्छी तरह से सुन ले इस जायदाद में तुझे कुछ नहीं मिलने वाला मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि हमें आपकी जायदाद से प्यार है ऐसी बात नहीं है मैं अपना फर्ज पूरा कर रहा हूँ लेकिन अब ये से बचाना क्यों अब किसी की जिन्दीगी का क्या ठिकाना है अब अगर ऐसा मेरे मन में आही गया है तो उसे हो जाने दो ना शो चल जा ठीक है अगर ये जमीन जायदाद का मालिक नहीं होता तो कोई अपनी बेटी इसे देता क्या सवाल ही नहीं उठता है इसलिए मैं जायदाद का बंटवारा करना चाहता हूँ फिर सारी मुश्किलें खत्म मतलब हम लोग जायदाद के लालश में शादी करवाना चाहते थे रिष्टेदारी कोई माइनी नहीं रखती क्या हम लड़के से शादी करवाना चाहते थे शायदाद से नहीं क्यों तुम ऐसी बात कर रही हो तुम्हारा प्यार मुझे पता नहीं है क्या तुम लोगों को बाहर बैठाकर और समधी को अंदर बैठाकर यहां क्या चल रहा है वो दिखाना चारहे हैं और वो अंदर बैठकर हमारी बाते सुन रहे हैं मुझे लगा ही था यह कोई तरीका होता है क्या ऐसे भी कोई अपने दामाद को इज़त देता है क्या पहले दिन के ले के पत्ते पर खाना दूसरे दिन थाली में खाना और तीसरे दिन हाथ में चाहते दिन जमीन पर ए देवी मा कहावत बोलने के लिए तुझे यही टाइम मिला है क्या चल निकलते हैं अले आप रुख करना शुरू कर दिया है उसका परिवार वैसे इतना भी पूरा नहीं है सुनिए पहले आप अंदर आइए चलिए तुझे मेरे साथ आ रहा है नहीं तो फिर तुभी यही रहे जबाब जा रहे हैं तो मेरा यहां च्याका अरे सुनिए बातों को उल्जा कर जाने से क्या फा कि इतना सबूंगी अजगर से मेरा को इसुक्तर लाए पहुत अच्छी बात है जो मेरे बात नहीं समझ रहा है वह यहां से चला जाये बेतर अबहारे और मेरे परिवार मेह थो तोट गया है मेरे मरने पर भी मताना तुम बाब के रिष्टे से आओगे और ये मामा के रिष्टे से आएगा वो क्रिया कल्म का सामाद मुझे अभी दे दो मैं चली जाती हूँ ये रिष्टा रखने से अचाहे कि मैं खुदी जलकर मर जाओ अरे क्या बोल रही है तू गर के अंदर जाओ और कफल लाकर इसके मूँ पर फेंग दो पापा आप ये कैसी बाते कर रहे हैं या इस सब अपने मूँ से नहीं बूल रहे हैं पापा कोई इनको भड़का रहा है लेकिन आप गुछ मत बोल दे नहां पापा दिदी पापा गुछ से में ये सब बोल रहे हैं आप जाकर ले आओ कफन और न तुम भी इस घर से चली मारूं जाओ मा मालकें मतलब हमारा भी अंजाम यही होगा क्या आप जो कह रहे हैं बिल्कुल भी सही नहीं है गलत है हां सही का ठीक कह रही हो इज़त देने की बात करके बेज़त कर रही हो खुश रहो हमारे चार दामाद अलग-अलग कोक से जन्में इसलिए उनकी सोच अ पिर तुम्हारी सोच अलग कैसे हो सकती है तुम लोगों का ख्याल रखने के लिए एक लड़के को जन्म दिया था आज जबकि वो तकलीफ में है तो तुम सब स्वार्थी हो गई हो हमने जिस फसल को अपना बच्चा समझा वो लोग उसको काट कर चले गए पूरा गाउं आया पर तुम लोगों का आने का मन नहीं किया हर वक्त दूसरों के बारे में सोचने वाले को यह दुनिया रुलाती है यही आज का दस्तूर बन गया है पर मैं अपने बच्चे को रोते नहीं देख सकता मैंने उसी दिन इससे कहा था कि अगर हमारे परिवार में से कोई एक भी यहां नहीं आया तो तेरी शादी नहीं होगी तू किदर जा रही है कार में जाके बैठ और अब तुम लोग आओ या ना आओ ये शादी तो जरूर होगी और ये फैसला मैंने सोच समझ कर लिया है ल को आपस में जगरने की जड़र्त नहीं है आपके परिवार को मैं बिखेरना नहीं चाहता आप इसकी शादी कहीं भी करवाइए आपके परिवार को तोड़ने की वज़ए मैं नहीं बंना चाहता अब मैं क्या है है मार दे हाथा थोड़ा इस अप्राइब कर रहे हैं इसे बात की ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा इज़त से बात किशी है अरे रुकिये क्या करें अरे क्या करें आप लोग अरे क्या हो रहा है रुचाओ मैं कह रहा हूं रुचाओ बंद कर दिये सकता घर आए मेरी पापा पर तुमने हाथ उठाया इसका चवाब तुम्हें देना होगा महरबानी करके सब लोग यहां से चले जाएए मैं कर रहा हूं चले जाएए दादी मेरी एक मदद कर सकती हो बोल मेरे बच्चे क्या करना है आज तक मैंने तुम लोगों से कुछ नहीं मांगा है नब्बे साल की हो गई हूँ सब लोग मिलकर मंदिर में मेरे सिर पर एक लोटा पानी डाल दोगे तो मैं चैन से मर सकूँगी मेरी आत्मा को शान्ती मिल जाएगी जब बुलाएंगे तब जाएंगे जब जाने के लिए कहेंगे तब चले जाएंगे अब उस घर में कदम कौन रखेगा वैसे किसी मंदिर या मंडप में भी करवा सकते हैं देख अगर तू चाहेगी तो सब को इकठा करके एक साथ ला सकती है ए छोटी जब तक मैं जिन्दा हूँ तो मुझे मिलने नहीं आई जब मर जाओंगी तब मुझे माला पहनाने तो आएगी न या फिर उस वक्त भी नहीं आएगी तेरी उस भटबटी पर बैटकर मेरी तो कमर ही तूट गई चलना भी मुश्किल हो गया है बेटा तेरी सब ही बेहने आने को तयार है दादी की प्रोग्राम में पूरा गाहाँ आएगा तो सब दीदियां नहीं आएगी क्या घर का काम है तो करना ही पड़ेगा नानी चलो ना कहां तुमारी मा कारिक्रम है मैं नहीं आ रही हूं हम सब के खुशियों के लिए हमारी पर नानी ने मंदिर की कितनी सिडियां चड़ी होंगी हमें मुस्कुरात हुए जाना चाहिए नहीं आ रही हूं कहा ना नानी नहीं आ रही हूं नहीं आ रही हूं नहीं उ Carlo पार प्लाव स्बस्टे नमस्ते नमस्ते आये के विवा झालो तूभा मिना ङा whoa कि आज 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 बोल क्या हुआ जी तामर मलालन सेंडियार का इस गाउं में बहुत बड़ा नाम है तुम्हारे घर में जो ये खाना देने वाले हैं उनके लिए मैं इलाम नहीं कर सकता कोई भी एरा गेरा आजाता यहां पे सुनिये मेरी बात तो सुनिये सुनिये तो मीनिबस ने यूटण को ली लिए यूटेंडर के क्यों जा रहा हैी? नमस्ते अघ्टी आय मनलंस्ते अच टि कम मैं कि वेल्कम बलकम मां संचना अलativa आँ लाव । दय был चंदु notamment अख़के क्यों जा रही है आए आई आए आई आए नमस्ते यह एकन्सान बिना बुला आया आथा है बहुत सबकर नमस्ते नमस्ते आ रहा हूं आ रहा हूं भाई गुसद कर दंगा करके तुझे मारने का प्लाइन किया है जरा बच न बता देते रहा हूं हमस्ते किलाए अपने जीजा से समल करें ना सब का खोखा पोचा दिया सब्सक्राइब करना नहीं अनुद्स आता हूं मेरा फर्स तब बता ना बता दिया ठीक है रहा है नहीं यह जो अधिक कर रहे लिदे कार इंसान है वह जिससे आप खड़े ग करके बाद कर रहे थे आदमी रखना सिर्फ उसी को आता है मैंने भी अपने खर में आदमी रखे हैं वह अपनी पार्टी गया है चला जा देखते हैं कि अजीती रहो बेटी हमेशा खुश रहो अरे आपका पैर छुना तो मेरा सुभागे है तू जो कुछ कर रहा है वो हर किसी के बस की बात नहीं है बेटा तेरा दिल बहुत बड़ा है हमेशा खुश रहो बेटी हां आपसे बोलना हो इस फंक्शन में आकर आप लोगों ने इसकी शोबा बढ़ाई है कम से कम खाना वना खा करके जाईएगा आप तो ऐसे जारे जैसे पराय में आये थे गाली दिना तो मुझ पे दो ऐसे दिल में रख करके मत घुमो बाई आग है तो बुजाना तो मश्ते हैं मैं शेर हूँ भूल क्या कर सकता है जोस्ता है क gli sanctions की तरिकी था होता है मैं और बैटी शाओं अ अरे, ए छोड़, मा, दीदी, मेरी बात तो सुनो, ए सुन, मैं कल ही अपनी बेटी की शादी करवा दूँगी, अपने आपको मामा बता कर मैं ही माला पहनाऊंगी इसे, और अगर ऐसा नहीं किया, तो मेरा नाम बदल देना, हाँ भाई, भाई क्याकर इसको हमने सर पर उठा कर रखा था, लेकिन इसने तो हमारे दिल को मटके की तरह तोड़ दिया है आज तक हम सब बेहनों के भीच में जित्ती भी खुशीया थी, आज वो खुशीया रही ही नहीं, सब लोग एक दूसरे को मुझ फेर कर चली जाती है अपना पन्नाम की कोई चीज रही ही नहीं, तूसरे की खुशियों के लिए तुमने हमारी खुशियों की बली चड़ा दी, उसमें ऐसा क्या है जो तू उसे पसंद करता है, अभी भी ऐसा नहीं कह रहा है कि उसे छोड़कर इस से शादी कर लेता हूँ, इह, ये सब क्या क्या रहे हो तुम लोग, तो फिर अब तक शादी क्यों नहीं की उसने, मा, आपके शड़ियंत्र के बारे में हमें सब पता है, पीट पर वार करती हो और मूपे मुस्कान रखती हो, इसे पकड़ी है मा, अब मैं कुछ बोल सकती हूँ, देखो अभी तुम लोग, तुम लोग मं बच्चों को किस ने पढ़ा है, ये तो बता, तीन लड़कियों की शादी करवानी है, इसलिए बैंक में पैसे डिपॉजिट करके रखे, और तुम लोग इस तरह की बाते करती हो, इसके बारे में शर्म नहीं आती, बैसाखी हो, पोंगल हो, दिपावली हो, हर तुम लोग की बेटियों की शादी बड़े अच्छे घर में हो, लेकिन मुझे नहीं पता था कि ये लोग क्या चाहती है, किस तरह की बाते सोचती है, क्या एक मा के दिल में अपने बेटे के लिए कुछ इच्छाए नहीं हो सकती, क्या मेरा दिल नहीं चाहता, मेरे बच्चे खुश र के लिए क्याए च्छाए नहीं क्या दों नहीं लिए, क्या में घहले कर दिल मेंहार कि तो नहीं है, अ सब कुछ भूल गई तुम लोग यह ही तो कितना अकेला कर दिया है, मेरे पेटे को हलो, लाइन पे हो क्या, कहां मर गए इसके पावन मन को कोई समझ नहीं पाया मेरे को लिए पाव हम लोग तेरे पैर दोकर पानी पिये तब भी कम है माव कर दे हम सब को बहुत भला बुरा कहा न हमने तुछ से मेरे पते की कितनी बतत किये तुने इस पर माफ नहीं करेगा कि अपनी बेहन को बढ़ा दिल है तेरा माफ कर दे नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है साले साहब, मुझे माफ कर दो अरे कुछ बात नहीं यही गुस्स है ना आपके मन में इसलिए एक दूसरे से इस तरह मूँ फेर कर जा रही है जाओ तो मुझे गाली दो यह आप लोगों का हक है मुझे मारना हे तो मार लो मेरे साथ जो भी करोगैं hen shit लेकिन महरूँ करके मैं से बात किये बहन नहीं कर सकता आप लोग जो कुछ भी कर रहे हो ना वो भी एक तेरे का प्यार ही है और मैं भी जो करना वो एक तेरे का प्यार है अभी आप लोग मेरा गुना बता रहे हो कि मैंने आप लोगों के कहने परशादी नहीं की लेकिन कोई मेरी मजबूरी समझ सकता है मेरी परवरिश के बारे में बात करने लग गया है आप कह रहे हैं कि आपने मुझे हैसे पाला, उस बात के लिए मैं आपका करजदार हूँ, और ये भी ऐसा ही बात कर रही है, कह रही है तेरे बच्पन में मिने तरह मुर्णन करवाया था, अरे लेकिन इसका मतलब यह तो नहीं हो सकता न, कि मुझे उसे प्यार हो जाए, जब कि मन को ठेस नहीं पहुचनी चाहिए, रिष्टेदारी टूटनी नहीं चाहिए, इसलिए 40 साल के मामा से 16 साल की लड़की की शादी करवा देते हैं, वो बच्चों को जनम देकर आभी भी तकली भोग रही है, सब हम लोग नहीं देखते हैं, अगर मैं इससे शादी करूँ मैं इससे शादी करो, कर लेता हूँ, या चंदा से शादी करनी है, या फिर दोनों से शादी करनी है, बोली है, अपने धरम में दो शादी करना कोई बड़ी बात नहीं है, आप लोग जो बोलोंगे हो, मैं कर लूँगा, लेकिन यह रिष्टा नहीं तूटे, किसी का दिल नाम मिल चुल कर रहना, मुझे किसी में अलग-अलग चीज से पसंद नहीं है, पर सर्फ तुम में पसंद है गुणा, तुम हमेशा ऐसे ही रहना, अच्छी बात है, इसके कोई पिता नहीं है, तो इसी से शादी करवा देते हैं, मुझे से शादी करने के लिए, तुम तैयार होना, गुणा, शादी कर लूँगा, तुम हुच्छ तो रहोगे ना, गुणा, कोशिश करूँगा, मैं, तुम्हें किसी चीज की कमिनी होने दूगा, आपको रोना भी आता है, ये मुझे नहीं पता था, आपको रोते हुए एशा कभी नहीं सोचा था, सब को हंसाथे हो, सब के लिए जोकर बन कर गुमते हो, लेकिन आज हम सब को, हम सब को रोला दिया, गुणा, ऐसा क्यों किया, गुणा, ऐसा क्यों किया, ऐसा कुछ नही है, यह हमारी जायदाद है जिस लेड़ी को यह पसंद करता है वसी लड़की से इसके शादी करवाएंगी अगर किसी रे रोखत उसके टुकड़े टुकड़े कर दूंगी मेरी माँ अभी इसके गली में मंगल सुत्रे पहनाने को क्या रही है इन लोग उने मुझे बुलाया ऐसे लिए हमाई हूं मेरे पापा इस रिष्टे के लिए रासी नहीं होगा डरो मत बेटी मेरे मामा बहुत गुस्से में है हालात अपने आप परिस्थितियों को बदल देता है मैं तुम्हारे पापा से बात करूँगा निश्चन्द होकर जाओ हमने तुझे अपने परिवार का हिस्सा समझा था उस कोड़ियार सुने हमारे परिवार के गले पे तलवार रखी है मेरे सामने और कोई रास्ता नहीं है मेरे सारे रिष्टेदार नीचे बैठ जाओ आस-पास में कोई नया चरा बैठा है किया है चुपकर वार करता है कायर मर्द का बच्चा है तो सामने आकर मेरे बेटे से मुकाबला कर सुन बेटा इसे इसके घर पर पहुंचा दे ठीगे पपा गोड़ा सिंगाम तेरा बाप मैं मर्द हूं कि नहीं यह पूछ रहा था इसलिए मैं आया हो कि सिर्फ तू लड़की उठा सकता है क्या मैं भी उठा सकता हो हां तुने एक को उठाया मैंने दो लड़कियों को उठाया दो नहीं भाई तीन अरे बच्चों को भी नहीं छोड़ेगा क्या उसको यहां छोड़के बाक्यों के लेके जा चलो उत्रों अरे ओ लड़कियों हाई गुड़ा डर लगना है क्या डर हमें क्यों डर लगीगा जब तुम हमारे साथ हो चुटे मामा अच्छी तरह से पिटाए करना हम फाइट देखने आए अब यह अच्छी तुम दोनों भाराओ क्यों मैं जिसको मारता हूं ना उसका वजन कम से कम पचास किलो होना चाहिए तुम दोनों अंडर वेटो गेट आउट चलो आओ अज़ो आओ हुआ है हुआ हुआ अच्छा वैसे इसमें कोई किसान है क्या वो लोग मेरी तरफ आजाओ किस लिए किसान के पेट पर पहली इलाज पड़ चुकी है ना उसको मैं भी मारूं क्या किसान किसान को नहीं मार सकता है इसलिए बोल रहा हूं किसान किसान के पास ही जाएगा ना जा रहा हूं और यहां पर बीपे शुगर हार्ट पिशन ऐसा कोई है क्या अगर है तो इस तरह आ जाओ हां मेरे को है हां मुझे भी है कम यह थेतों में काम करके हाथ एकदम कड़को चुके हैं अभी इतना मारूंगा ना मारो ले हाएगा है एफ! वाइ! ए एए खषा एव हुम इनकी हटी पस ये कर दो लев अडिए लीडिजे कसारra फॉड़ करे टूसानी हमारी वह है छे हुडे है तूस्टरर थाहि रूँẹँ लुट बोपानीbia ओओओ ओओओ एफट और अगाइज संभपू अगाइज अगाइज से उन्यक्त हुआरा जगेज से ठाएज एक्द उन्यक्ति गुडवार अगाइज से प sympathy बाइज सिंगे। मैंने जिनको अपने भाई कितरा पाला था उनको तुम लोग ने माड़ा ला कर दो ननकम लोगा लो डाला को अ उनक कितरा दॉल सुघंट वोगा ंवरा पाला कितरा लोगा तुम गली है lets दोली हुए यूप हुए झाली हुए वाला? हाई फ्रेंस आज हमारे घर में शादी है हमारे गुणा सिंगम की अरे आओ आओ बेटा आओ देख रहे हो आज हमारा पूरा परिवार यहां ही कठा है तो कितना अच्छा लग रहा है इसे कहते हैं खुशाल और भारा पूरा परिवार चलो अच्छा है कम से कम सब लोग एक तो हो गया है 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 स्टॉप हमें भी चलना आता है यह जा यह शुरू हो गया देखा हलो वाट्स गइंशन आओ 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 यह बैचा ना पापा परी पेदा हुई है अपने घर में मा लक्षमी आई है मा ने चा लड़कियों को जनम देने के बाद पांचवे लड़की को जनम दिया अभी भाई का क्या अगला बेटा होने वाला है फैमिली प्लानिंग करने के लिए बोल दिया है क्यों है यह क्या बोल रहा है बेटा लड़का पैदा नहीं होगा क्या बच्चों में लड़का यह यह से एंजो झाल झाल